नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ GK section statistical assistant का, जिसका पोस्ट कोड है 866। तो ये जो एग्ज़ाम हुआ था, ये एग्ज़ाम हुआ था ग्यारह अप्रैल 2021 को। तो चलिए शुरू करते हैं इसका gk section, और जितने भी मैं आपको आंसर बताऊंगा ये आंसर होंगे प्रोविजनल answer key के अकॉर्डिंग जो hpssc द्वारा प्रोवाइड करवाई गई है। तो ये है इसकी स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट की post code 866 और ये सीरीज़ ए है। तो ये एग्ज़ाम हुआ है 11 अप्रैल 2021 को। तो आप देख सकते हैं प्रोविजनल answer key इसकी। तो चलिए शुरू करते हैं इसका gk section. तो इसका gk section शुरू करने से पहले एक वीडियो जो मैंने सुबह अपलोड की थी, तो उसमें एक क्वेश्चन answer key में गलत दिया था। तो Suketi is the tributary of which river of Himachal Pradesh, तो answer key में आंसर दिया गया था सतलुज। तो मैंने भी आपको इसका आंसर सतलुज बता दिया था। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन सी ब्यास। तो आप इसको करेक्ट कर लें। और जेई सिविल जो सुबह मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें एक क्वेश्चन एक और गलत था, answer key में गलत दिया था ये, भारत के वायसराय का भूतपूर्व निवास कौन सा था। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो इसका जो आंसर आएगा करेक्ट आंसर है वाइस रीगल लॉज। तो आप इन दो क्वेश्चंस को करेक्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है statistical assistant post code 866 का, the social system of Harappa was Harappans was, तो हड़प्पा की सामाजिक प्रणाली रही थी। तो 121 का आंसर दिया गया है answer key में ऑप्शन ए निष्पक्ष समानतावादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 122, आ, वेद शब्द का अर्थ क्या है। तो the word Veda means, तो 122 का आंसर है ऑप्शन ए ज्ञान, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 123, prince of pilgrims was names name attributed to, तो तीर्थराज का संबंध है। तो 123 का आंसर है ह्वेन सांग से, ह्वेन सांग से, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे, the Khilji sultan of Delhi were, तो इसका जो आंसर है 124 का आंसर दिया गया है answer key में ऑप्शन सी तुर्की, तुर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है 125, तो कृष्णदेवराय समकालीन थे, तो 125 का आंसर है ऑप्शन सी बाबर के, ऑप्शन सी। इसकी पीडीएफ जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप पीडीएफ वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर कोई answer key में आंसर गलत होगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको डिस्कस कर दूंगा कि कौन सा आंसर गलत है, और साथ में ही कमेंट बॉक्स में मैं आपको कमेंट करके बता दूंगा कि कौन सा आंसर गलत था। तो आप भी अगर जिसको लगता है कि आंसर गलत है तो कमेंट बॉक्स में बता सकता है कि कौन सा आंसर जो है गलत बताया गया है answer key में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक भारत में किसे स्थानीय स्वशासन का प्रणेता सामान्यतः माना गया है। तो 126 का है option A Lord Ripon. Next question है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का संस्थापक कौन था? Who was the founder of Servant of India Society? तो 127 का है option A Gopal Krishna Gokhale. Next question है 128, तो अंग्रेजों के द्वारा निम्न में से किस क्रांतिकारी को फांसी पर लटकाया गया था? तो 128 का है option C Rajguru. Next question है, भारतीय संघ किसके समक्ष है? तो 129 का आंसर है option C Canada. Next question है 130, कौन सा एक संघ शासित प्रदेश नहीं है? तो which is not a union territory. तो 130 का आंसर दिया गया है option D Nagaland. Next question है 131, तो निवारक विरोध का, सॉरी निवारक निरोध का अर्थ है। तो 131 का आंसर है option C detention without interrogation. Next question 132, उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष हैं। तो 132 का आंसर है ऑप्शन ए राज्यसभा के। नेक्स्ट क्वेश्चन 133, धन विधेयक के संबंध में संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यवहार करता है? तो which article of constitution deals with money bills. तो 133 का आंसर दिया गया है इसमें ऑप्शन बी अनुच्छेद 110। नेक्स्ट क्वेश्चन है 134, तो what is the alternate name for contour lines. तो कंटूर लाइन के लिए वैकल्पिक संज्ञा क्या है? तो 134 का आंसर है ऑप्शन सी समोच्च रेखा, आइसोहाइप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी गतिविधियां अधिक पाई जाती हैं। तो 135 का है ऑप्शन ए हवाई में। नेक्स्ट क्वेश्चन 136, तो वर्षा तथा हिम के मिश्रण के रूप में अवक्षेप, अवक्षेपण कहलाता है। तो precipitation in the form of a mixture of rain and snow is called. तो 136 का आंसर है option C sleet. Next question है ब्लैक फॉरेस्ट फाउंड इन, तो काले वन कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका आंसर है option A Germany. Next question है लोकटक क्या है? तो काफ़ी बार ये क्वेश्चन जो है रिपीट हुआ है। तो लोकटक क्या है? एक झील है। तो 138 का आंसर आएगा ऑप्शन सी लोकटक झील। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि लोकटक झील जो कहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which city Hindustan machine tool industry is located. तो किस शहर में हिंदुस्तान मशीन टूल्स उद्योग स्थित है? 139 का है option D Bengaluru. Next question है NABARD is the name of, तो नाबार्ड जो है किसका नेम है एक? तो 140 का आंसर है ऑप्शन, तो इसका जो आंसर है option C specialised bank to help agriculture. तो बात करें हम नाबार्ड की, तो नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है national bank for agriculture and rural development, और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1982 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है fiscal policy is concerned with, तो राजकोषीय नीति का संबंध किससे है? तो इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन ए एंड सी दोनों, तो सार्वजनिक राजस्व से और लोक व्यय एवं ऋण से। तो इसका आंसर है option D both A and C. Next question है 143, scientific study of birds is known as, तो पक्षियों का वैज्ञानिक अध्ययन कहलाता है। तो 143 का आंसर आएगा, इसमें दिया है option D none of these. तो ये क्वेश्चन जो है गलत दिया है आंसर की में, तो इसका जो आंसर आएगा 143 का आएगा ऑप्शन सी ऑर्निथोलॉजी। क्वेश्चन तो ये गलत दिया था आंसर की में, तो आंसर की में इसका आंसर था नन ऑफ दीज. तो एक्चुअली में जो आंसर आएगा the scientific study of birds is known as ornithology, option C सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 144, द नेचुरल इंडिकेटर इज, तो 144 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी लिटमस। तो 144 का है answer option B litmus. Next question है 145, तो शेविंग मिरर इज, तो शेविंग मिरर कौन सा होता है? Concave mirror, option B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल जी के फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन डलहौजी, तो डलहौजी किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो सुप्रसिद्ध पर्यटन स्थल डलहौजी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आता है? तो ये आता है ऑप्शन सी चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 147, फुलेच उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो 147 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी किन्नौर, लेकिन कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा इसका आंसर लाहौल स्पीति भी लिखा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Dungri fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो डुंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो 148 का है ऑप्शन ए कुल्लू। तो डुंगरी मेला किसकी याद में जाता है? आ, हिडिंबा देवी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है Trilokinath temple is located at which place in Himachal Pradesh? तो त्रिलोकीनाथ मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो 149 का आंसर दिया गया है ऑप्शन डी उदयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुहार घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो Chuhar valley is located in which district of Himachal Pradesh? तो 150 का है ऑप्शन बी मंडी। और एक है चुराह घाटी, तो चुराह घाटी जो है चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 151, 151 जाखू पहाड़ी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये सभी को पता होगा जाखू मंदिर कहाँ पे है? शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 152, Vaid Surat Singh belong to which district of Himachal Pradesh? तो वैद्य सूरत सिंह हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंध रखते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन डी सिरमौर। तो 152 का आएगा option D Sirmaur. Next question 153, Kuthar Khad is tributary of which river in Himachal Pradesh? तो कुठार खड्ड हिमाचल प्रदेश में किस नदी की एक सहायक नदी है? तो आंसर की में आंसर दिया गया है option A Sutlej.
नेक्स्ट क्वेश्चन 154, तो largest Lok Sabha constituency in Himachal Pradesh is, तो एरिया वाइज पूछा है कि हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र क्षेत्र क्षेत्रफल अनुसार कौन सा है? तो 154 का आंसर है option D Mandi. Next question है smallest wild life sanctuary in Himachal Pradesh is, तो हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये है ऑप्शन ए शिल्ली, और सबसे बड़ा कौन सा है? Kibber. Next question 156, who was the last ruler of Bilaspur princely state? Bilaspur रियासत का अंतिम शासक कौन था? तो 156 का है option A Raja Anand Chand. Next question 157, capital of Bhagal princely state was, तो भागल रियासत की राजधानी क्या थी? इसका आंसर है option A Arki. Next question 158, Himachal Pradesh के किस स्थान पर वनस्पति घी का संयंत्र निजी क्षेत्र में स्थापित किया गया है? तो 158 का है, इसका जो आंसर दिया गया है आंसर की में ऑप्शन बी नालागढ़। तो 158 का आंसर है ऑप्शन बी नालागढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है 159, तो 159 का है how many times in a day are the hands of clock pointing opposite to each other? तो रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो 159 का आंसर दिया गया है आंसर की में option B 22। Next question है 160, 160 का जो आंसर दिया गया है option A 6। Next question है करंट अफेयर्स का, तो which cyclone recently became first super cyclonic storm in the Arabian Sea in last 12 years? तो 161 का आंसर है option C cyclone Kyarr. Next question है 162, एक शक्ति 2019 भारत तथा अन्य किस देश की सेनाओं के मध्य एक संयुक्त आतंकवाद विरोधी ड्रिल था? 162 का है option C France. Next question है दिलीप पारिख जो हाल ही में दिवंगत हुए आ, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे थे? तो 163 का है option B Gujarat. Next question है 164, तो ग्लोबल स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक 2019 में भारत का रैंक कौन सा है? तो what is the India's rank in global health security index 2019? तो 164 का है ऑप्शन बी 57। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इंग्लिश, इंग्लिश के क्वेश्चन हैं। तो इंग्लिश का क्वेश्चन है एंटोनिम ऑफ डिस्पर्स इज, तो इसका जो आंसर है option B assemble. Next question है आ, इसका one word substitution for a general pardon of political offenders is, तो इसका आंसर है option D amnesty. Next question है माई बॉस, तो इसका जो आंसर है My boss refused my request to increase my allowance. Next question, Hindi के राजगृह में समास कौन सा है? तो रिपीटेड क्वेश्चन है ये, 168 का है ऑप्शन ए तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुण का विशेषण क्या है? तो 169 का है ऑप्शन सी गुणी। और लास्ट क्वेश्चन है, दृश्य का दृश्य का बहुवचन क्या है? तो 170 का है ऑप्शन ए दृश्य। फ्रेंड्स, ये था GK section statistical assistant post code 866। तो पीडीएफ आपको इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में ही टेलीग्राम चैनल पे आप इसको ले सकते हैं पीडीएफ को। और अगर किसी के पास आज के एग्ज़ाम एग्ज़ाम के जो क्वेश्चन पेपर हैं तो वो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर सकते हैं उनकी पीडीएफ।